साइज़ 2.5 का जो क्वेश्चन नंबर 11 है उसमें हमें क्या करना है, फैक्टराइज यानी कि इनके फैक्टर करने हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 11 को स्टार्ट करने से पहले मैं इस क्वेश्चन में जो आइडेंटिटी यूज़ होगी उसके बारे में थोड़ी एक्सप्लेनेशन आपको दे देता हूँ, फिर उसके बाद इस क्वेश्चन को आगे स्टार्ट करते हैं। देखिए आप एक बात हमेशा ध्यान रखें कि अगर a to the power three plus b to the power three plus c to the power three, अगर तीन टर्म का जो है क्यूब होकर के वो ऐड हो रहा हो तो आप क्या करते हैं, एक फॉर्मूला होता है a plus B plus C, यानी कि क्या करते हैं आप जो है जो तीनों की तीनों टर्म जिनका क्यूब हो रहा है उनको एक ब्रैकेट में लिख देते हैं उन प्लस के साइन के साथ उनकी पावर हटा करके। फिर दूसरे ब्रैकेट में आप क्या करते हैं, जो फर्स्ट टर्म होती है उसका स्क्वायर प्लस जो सेकंड टर्म होती है उसका स्क्वायर प्लस जो थर्ड टर्म होती है उसका स्क्वायर। फिर आप क्या करते हैं, माइनस लगा करके पहली टू टर्म यानी ए बी, पहली टू टर्म की मल्टीप्लाई माइनस फिर दूसरी और तीसरी टर्म की मल्टीप्लाई, फिर प्लस जो तीसरी और पहली टर्म होती है उसकी मल्टीप्लाई, फिर उसके बाद प्लस में थ्री इंटू ए यानी कि फर्स्ट टर्म इंटू बी यानी कि सेकेंड टर्म इंटू सी। ठीक है, ये इसका क्या होता है, एक आइडेंटिटी। देखिए चलिए स्टार्ट कर देते हैं जो क्वेश्चन नंबर जो 11 है उसको। देखिए आपको क्या करने हैं, फैक्टर करने हैं। तो आप twenty seven x to the power three और plus y to the power three plus z to the power three minus nine x y z को ऐसे ही रखें। ठीक है, अब आप एक चीज़ ये देखें, अगर हम देखें यहाँ पर तो ये, ये three x to the power three है, ठीक है, लिख सकते हैं इसको प्लस, और ये y to the power three है और ये plus z to the power यहाँ पर थ्री है और माइनस नाइन एक्स वाई और जेड को आप ऐसे ही रखें। अब आपने ये देखा है कि अगर तीन टर्म का क्यूब जो है प्लस हो रहा हो तो आप क्या कर सकते हैं, वहाँ पर ये फॉर्मूला लगा सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम यहाँ से यहाँ तक देखें तो तीन टर्म का क्यूब जो है क्या हो रहा है, ऐड हो रहा है। तो आप क्या कर सकते हैं, पहले जिन जिन का क्यूब है उनके ऊपर से क्यूब हटा करके उनको प्लस में लिख देंगे, थ्री एक्स प्लस वाई और प्लस कितना जेड, और फिर दूसरे ब्रैकेट में क्या करेंगे, पहली वाली टर्म का स्क्वायर यानी कि थ्री एक्स का स्क्वायर और प्लस जो सेकेंड टर्म है उसका स्क्वायर और प्लस जो थर्ड टर्म है उसका स्क्वायर। फिर आप क्या करेंगे, अभी यही चीज़ ओपन हो रही है, ठीक है, इसी का फॉर्मूला लगाया जा रहा है, इसका कुछ नहीं अभी कर रहे हैं हम, ठीक है। तो जो है फिर आप क्या करेंगे, माइनस का साइन लगा करके पहली टर्म और सेकेंड टर्म की मल्टीप्लाई, फिर माइनस का साइन लगा करके सेकेंड टर्म और थर्ड टर्म की मल्टीप्लाई, फिर माइनस का साइन लगा करके थर्ड टर्म और सेकेंड फर्स्ट टर्म की मल्टीप्लाई, ठीक है। फिर उसके बाद आपको क्या करना है, प्लस में थ्री से मल्टीप्लाई करनी है फर्स्ट टर्म की। फर्स्ट टर्म कितनी थी, थ्री एक्स, ठीक है, और फिर सेकंड टर्म कितनी थी, वाई, और फिर थर्ड टर्म कितनी थी, जेड, ठीक है। तो आपने जब इसको ओपन करा, यहाँ से यहाँ तक ही ओपन हो चुका है, और माइनस में जो minus nine x y z था वो नाइन एक्स वाई जेड आप ऐसे ही रख लें, ठीक है, समझ में आ रहा होगा, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, अब आप एक चीज़ ये देखें, कि थ्री एक्स और प्लस वाई और प्लस जेड तो आप ऐसे ही रखें। यहाँ पर अगर हम फॉर्मूला होल स्क्वायर खोलते हैं तो थ्री का नाइन एक्स स्क्वायर हो जाएगा और प्लस ये कितना हो जाएगा वाई स्क्वायर प्लस कितना हो जाएगा जेड स्क्वायर माइनस। जब मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स वाई हो जाएंगे और माइनस के वाई जेड हो जाएंगे और ये माइनस के थ्री जेड एक्स हो जाएंगे, ठीक है। अब आप लोगों ने इस, ये ब्रैकेट यहाँ तक आ चुका है और अगर हम इसको देखते हैं तो प्लस में थ्री थ्री ज़ा नाइन एक्स और वाई और जेड हो गए, इनकी जब मल्टीप्लाई करी तो ये आया और माइनस में नाइन एक्स और वाई जेड हमारे पास चल रहा था, तो माइनस का नाइन एक्स वाई जेड और प्लस के नाइन एक्स वाई जेड ये क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे और हमारे पास कितना आ जाएगा थ्री एक्स प्लस वाई और प्लस जेड और इंटू में नाइन एक्स स्क्वायर और प्लस वाई स्क्वायर और प्लस जेड स्क्वायर और माइनस थ्री एक्स वाई और माइनस वाई जेड और माइनस थ्री जेड एक्स, ये इसके फैक्टर आ जाएंगे, ठीक है।